नमस्कार किसान भाइयों, Free Range Poultry Farming में आप सभी का स्वागत है। हमारे पोल्ट्री बर्ड जो है अभी यह ग्रोइंग स्टेज में है और सभी बर्ड्स का वेट देखा जाए तो यह तकरीबन 300 से 400 ग्राम के बीच में है। और जब भी ग्रोइंग स्टेज में हमारे बर्ड Free Range में होते हैं तो उनके लिए फीडिंग काफ़ी महत्वपूर्ण होता है। तो जितना फीड हम Free Range में उन्हें ऑफ़र करते हैं, देते हैं, उतनी ही ग्रोथ फास्ट होती है। इसमें से कुछ बर्ड्स जो है, मेल बर्ड्स है, उनका वजन अभी तकरीबन आधा किलो तक आ चुका है और जैसे ही एक किलो के हमारे बर्ड होना शुरू होंगे तो हमारा जो मार्केटिंग है वो शुरू हो जाएगा। और Free Range में यही महत्वपूर्ण है कि जल्द से जल्द हमारे बर्ड जो है ग्रो होने चाहिए और ग्रो होने के लिए उन्हें Free Range में फीड जो है वह प्रॉपर तरीके से देते रहना होगा हमें। Free Range में हम देखते हैं कि वेस्ट मटेरियल के साथ रेडीमेड फीड भी है, बीच बीच में हमें देना ज़रूरी होता है। रेडीमेड फीड हमें तब देना है जब हमारे पास वेस्ट मटेरियल अबेंडेंट मात्रा में अवेलेबल नहीं है। काफ़ी बार वेस्ट मटेरियल मिलता नहीं है, जैसे वेजिटेबल वेस्ट हो, फ्रूट वेस्ट हो, या हमारे खेती में खुद की घास उगती हो, तो इसकी मात्रा अगर कम होती है तो ऐसे समय में, रात के समय में हमें रेडीमेड फीड देना चाहिए। और दूसरी महत्वपूर्ण बात, अभी बारिश थम गई है तो आपको यह ध्यान रखना है कि इनकी वाटर रिक्वायरमेंट बढ़ जाती है, यानी पानी जो है 24 आवर इन्हें अवेलेबल होना चाहिए। एक आधे बार हमारा फीड देना अगर नहीं होता है, फीड उनको 2-3 घंटे नहीं मिलता है तो भी चलेगा, लेकिन पानी जो है यह 24 आवर होना चाहिए। पानी अगर 1-2 घंटे के लिए नहीं मिलता है तो काफ़ी बर्ड की जो है मॉर्टेलिटी होने के चांसेस रहते हैं। तो ऐसे समय में ध्यान रखें कि पानी की उपलब्धता जो है वह 24 घंटे हमारे बर्ड के लिए होनी ज़रूरी है। दूसरी महत्वपूर्ण बात होती है, अभी आप देखेंगे कि काफ़ी जगह पे जो है बरसात कम होने की वजह से अचानक वहाँ पर टेम्परेचर जो है इंक्रीज हो जाता है, गर्मी होना शुरू हो जाती है। तो ऐसे समय में हमें ध्यान रखना है कि पिछले 3 महीने में अगर हमने रानीखेत डिसीज़ का वैक्सीनेशन नहीं किया है तो वह वैक्सीन जो है हमें पानी में देके लेना चाहिए। जैसे कि लासोटा वैक्सीन हमें मिलता है तो यह पानी में देकर अपने बर्ड जो है रानीखेत बीमारी से सुरक्षित आप रख सकते हैं। और उसी तरह पिछले 3-4 महीने में अगर आपने डीवर्मिंग नहीं की है तो यह डीवर्मिंग भी हमारे बर्ड को करके लेनी है। तो डीवर्मिंग करने के बाद जो हम उन्हें वेस्ट मटेरियल दे रहे हैं, ये सब डाइजेशन जो है उनका प्रॉपर हो जाएगा और ग्रोथ में भी इसका फ़ायदा मिलेगा। तो इस तरह से Free Range आप डेवलप करते रहिए। हर वीडियो में हम अलग-अलग बातें Free Range के लिए और हमारे बर्ड स्वस्थ रखने के लिए हम आपको बताते रहेंगे। तो आज हम यहीं पर रुकते हैं। आप सभी का धन्यवाद।